हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। I hope आपने CET वाला जो पिछला वीडियो है उसको अच्छे से देखा, दोस्तों के साथ शेयर कर दिया है और उस वीडियो के बाद आप इस वीडियो पे आए हो। मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में बोला था, हम CET की जर्नी स्टार्ट कर देंगे, हम CET के बारे में जानना स्टार्ट कर देंगे, पोर्शन कवर करना स्टार्ट कर देंगे। ये अकेली एक चैनल है जो फिलहाल अभी आपको इसके बारे में गाइड कर रही है, इसके बारे में कुछ सिखा रही है, और बहुत सारे हैं जो अपने से भी एक्सपर्ट है और जल्दी उन भी, वो भी वीडियोस लाएंगे, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। बहुत चैनल्स आपको अभी सपोर्ट करने आने वाली है, बहुत कंटेंट आपको मिलना है, जो भी बेस्ट है आपको चूज़ करना है, उनके साथ रहना है, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। दस बात लोग बताएंगे, दस बात मैं बताऊंगा, आपको ये देखना है, खुद ही वेबसाइट पे चेक करें what is right what is wrong, और जो ज़्यादातर लोग बोल रहे हैं वही सच है, इतना समझना। कोई उटपटांग नोटिफिकेशन कहीं से कुछ आ रहा है, don't believe on that. तो पहला टॉपिक आज हम कवर कर रहे हैं कंप्यूटर बेसिक्स। क्यों यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं सर? इंग्लिश का वेटेज ज़्यादा है, अरिथमेटिक वाला जो पार्ट है, लॉजिकल पार्ट है, वो ज़्यादा है, सेवेंटी मार्क्स का तो वही पार्ट हो रहा है, तो फिर आप ये क्यों करा रहे हो सर, है ना? आपका यही क्वेश्चन होना चाहिए, ये थर्टी मार्क्स के लिए क्यों? Because जो ईजी है उसको करके ख़त्म करते हैं ना, at least we secure that much marks. तो कंप्यूटर बेसिक्स के आज पंद्रह मार्क्स कवर करने का कोशिश करते हैं इस वीडियो में। आज थियरी एक्सप्लेनेशन दूंगा, टॉपिक समझाऊंगा, फिर हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में हम एमसीक्यूज प्रैक्टिस कर दे। तो चैनल पे आपको बने रहना है। अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो। बेल आइकन भी ऑन कर दो, नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। BMS की जर्नी, CET की जर्नी आपकी आसान बनाने की मैं पूरी तरीके से कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे कंप्यूटर बेसिक्स की स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर बेसिक्स क्या है? तो भाई कंप्यूटर के बारे में बेसिक नॉलेज जो भी आपने सीखा है in class ninth, in class tenth, अगर आपको कंप्यूटर था, नहीं था तो कॉमर्स में, साइंस में, जो बीएम साइंस वाले जो BMS लेने का सोच रहे हैं, कॉमर्स वाले जिसको IT था, इलेवन ट्वेल्थ के IT में हमने जो पढ़ा है वही एक समराइज्ड वे में, एकदम ईजी वे में आ रहा है। घबराना मत, कोडिंग टैली ये सब नहीं है बॉस, बेसिक कंप्यूटर लिखा है, इजी होने वाला है। बस इस वीडियो में आप बने रहे मेरे साथ। फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स में अपना प्यार ज़रूर बताइए। हो सकता है तो नोट्स ले लीजिए चीज़ों की, वरना अगर आप लोगों का ज़्यादा कमेंट्स आते हैं तो इसी को ही मैं as a PDF share कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से डाउनलोड करके भी अपने रेफरेंस के लिए रख सकते हो। बट नोट्स बनाओ, because खुद की हैंडराइटिंग में लिखते हो ज़्यादा चीज़ें दिमाग में जाती है। सो, पहला चीज़ organisation of computer. भाई क्या है कंप्यूटर, कैसे चलता है, क्या चीज़ें हैं, बहुत अच्छे से और सिंपल तरीके से अपने को समझना है। तो अगर हम समझे, यहाँ पर अगर आप देखो Keyboard, mouse, other input device, बराबर, ये सारी चीज़ें क्या है, तो ये है input devices. कौन से devices? Input devices. ये क्या करते हैं, इनपुट लेते हैं भाई, अपना ऑर्डर लेते, अपन जो ऑर्डर देंगे वो काम करने का। अपन बोलेंगे भाई स्पेस बार दबाया मैंने, तो computer को क्या करना पड़ेगा, स्पेस देना पड़ेगा। एंटर दबाया, क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट लाइन जाना पड़ेगा। कैसे हो रहा है? कीबोर्ड से। कीबोर्ड अपने से क्या ले रहा है, ऑर्डर ले रहा है, और इसी को प्रोफेशनल लैंग्वेज में बोले तो क्या ले रहा है, इनपुट ले रहा है। तो ये सारे devices को क्या बोलेंगे, input devices. ये input devices अपने से ऑर्डर लेके, अपने से इनपुट लेके जाते हैं आगे, और आगे जाके क्या करते हैं, तो आगे जाके भाई ये डेटा को भेज देते हैं मेमोरी के पास। किसके पास? मेमोरी के पास। कहीं तो भेजेंगे ना भाई, किसको भेजेंगे? मेमोरी को भेजेंगे। मेमोरी जाएगा, मेमोरी मिलेगा CPU से, CPU को भेज देगा, बोलेगा भाई काम आया, काम आया, काम आया। क्या आया? काम आया। काम आया है तो CPU क्या करेगा, CPU उस काम को समझेगा, जानेगा, देखेगा, बोलेगा अच्छा एंटर दबाने बोल रहा है, चलो पहुंच जाओ नेक्स्ट लाइन पे। क्या बोलेगा? पहुंच जाओ नेक्स्ट लाइन पे। CPU उसको बोल देगा, नया इन्फॉर्मेशन दे देगा, नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन, क्या बोलेगा? नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन। और फिर यहाँ से ये चीज़ आगे बढ़ेगी और जाएगी आउटपुट डिवाइस के पास। किसके पास? आउटपुट डिवाइस के पास। आउटपुट डिवाइस के यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल है, क्या है? मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, ये हो गए आउटपुट devices, जो आउटपुट दे रहे हैं, जो काम दिया वो काम करके दिखा रहे हैं। वापस से एक रिवीजन कर देते फटाफट। समझो मैंने, अ, गाना बजाना चाहता हूँ, ठीक है, I want to play a song, तो सॉन्ग का एग्जाम्पल ले, I want to play a song, song बजा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, माउस उठाऊंगा, ठीक है, और माउस से जो गाना मेरे को प्ले करना है उसके प्ले वाले बटन पे क्लिक करूँगा। क्या करूँगा? क्लिक करूँगा। किसके थ्रू क्लिक करूँगा? माउस के थ्रू क्लिक करूँगा। अब माउस क्या करेगा, माउस उसको ये डेटा भेजेगा, ये डेटा जाएगा मेमोरी के पास, मेमोरी उसको भेजेगी CPU के पास, CPU को बोलेगी भाई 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 प्ले का बटन दब चुका है, अब क्या करने का। CPU बोलेगा अच्छा क्या प्ले है, सॉन्ग, ओके। वो यहाँ से इंफॉर्मेशन भेजेगा और डिसाइड करेगा किसको भेजना है। तो भाई गाना कौन सुनाएगा अपने को, स्पीकर सुनाएगा। तो यहाँ से जाएगा और स्पीकर के पास पहुँच जाएगा। तो CPU क्या करेगा, CPU इनपुट लेगा, प्रोसेस करेगा और प्रोसेस करने के बाद आउटपुट को दे देगा। क्या करेगा, इनपुट लेगा, प्रोसेस करेगा और आउटपुट को दे देगा। यही काम को पूरे को बोलते हैं अपन organisation of computer. Computer ऐसे ही काम करता है, इनपुट लेता है, CPU को देता है, प्रोसेस करता है, आउटपुट देता है। इतना आपको समझ गया तो आपको एक टॉपिक बहुत अच्छे से समझ गया है।
सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जब अपन ने CPU पढ़ा, क्या है CPU? तो भाई CPU जो है वो क्या करता है? प्रोसेस करता है। क्या प्रोसेस करेगा? इनपुट प्रोसेस करेगा। और क्या देगा? आउटपुट देगा। क्या करेगा? इनपुट प्रोसेस करेगा, क्या देगा? आउटपुट देगा। ओके, अब सर CPU तो समझा, ये तीन क्या लिखा है? Arithmetic logic unit, memory unit, control unit. तो CPU के अंदर तीन बच्चे लोग बैठे, क्या नाम है उनका? तो उनका पहले का नाम है ALU, मतलब अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। फिर है मेमोरी यूनिट, और last but not the least क्या है? Control unit. ये तीन क्या है अच्छे से समझेंगे, डोंट पैनिक, आराम से सब होगा। Arithmetic and logic unit, this part of CPU performs arithmetic operation. नहीं समझा सर, रुको सब समझेगा। It does basic mathematical calculations like addition, subtraction, division, multiplication, etc. Further, it can even perform logical functions like comparison data. तो क्या कर रहा है भाई? तो ये जो है ये तुमको मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने में मदद करता है, एडिशन करने में, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, ये सारी चीज़ें करने में मदद करता है और डेटा को कंपेयर करने में मदद करता है। बस इतना ही काम है। तो अगर तुमको मैथमेटिकल कंडीशन या फिर कंपैरिजन ऑफ डेटा के रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आया एमसीक्यू में, तो कौन जिम्मेदार? तो जिम्मेदार है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। क्या? Arithmetic logic unit, ALU। समझा क्या? नेक्स्ट, मेमोरी यूनिट, नाम ही है भाई, कौन सा यूनिट? मेमोरी यूनिट भाई। क्या करता है? याद करता है। क्या करता है? याद करता है। क्या याद करता है सर? देखते। Once a user enters data using input devices, the computer system stores the data. अपन ने डायग्राम देखा अब भी जस्ट, जिसमें ऐसा इनपुट से आया, मेमोरी के पास गया, मेमोरी ने CPU को भेजा, यही वो मेमोरी आइटम है। समझा क्या? The computer system stores this data in its memory unit. This data will now remain here until other components of CPU processes it. तो ये देख अभी कैसा है समझो, तुम लोग होटल में गए, बराबर, होटल में वेटिंग रहता है तो क्या करते, बाहर ऐसा कुर्सी उर्सी बिठा दिए रहते हो लोग, इधर बैठो भाई वेट करो, जब तुम्हारा को एक टेबल खाली मिलेगा तो तुमको बुलाएंगे और अंदर भेजेंगे। यही काम मेमोरी यूनिट करता है। मेमोरी यूनिट क्या करेगा, मेमोरी यूनिट काम जो आ रहा है, इनपुट आ रहा है, वो सबको बिठा के रखेगा, बैठ जाओ बैठ जाओ, सिट here sit here.
उसके बाद एक एक करके CPU के पास भेजेगा, चलो आपका नंबर, आप जाओ। CPU देखेगा अच्छा क्या काम करने का है, ओके बता देगा मेमोरी यूनिट को। फिर दूसरा भेजेगा, ओके बता देगा, तीसरा ओके डन, समझा। तो क्या करता है, उनको स्टोर करके रखता है, सारे ही इनपुट्स को स्टोर करके रखता है, एक एक करके CPU को भेजता है, CPU उसको प्रोसेस करता है और वापस मेमोरी यूनिट को दे देता है कि भाई चल भाई संभाल। अभी आगे बढ़ते क्या है, The memory unit uses a set of pre-programmed instruction to further transmit the data to the parts of CPU. Be overwritten by computer, it is also called as non-volatile memory. तो अभी इसका काम है सिंपल सा, चीज़ों का इनपुट लेना, इनपुट को स्टोर करना, CPU को भेज देना और CPU से काम निकलवा के लेना। क्या स्टोर करना और काम निकलवा के लेना। मेमोरी यूनिट का काम मेमोरी करना, क्या करना, याद करना, मतलब स्टोर करना। समझा क्या? यानी मेमोरी यूनिट कभी भी आया क्वेश्चन या ऐसा आया हु स्टोर्स डेटा, तो क्या आएगा, मेमोरी यूनिट। समझा क्या? CPU के रिलेटेड क्वेश्चन आया, मैथमेटिक्स के रिलेटेड आया, तो कौन काम करेगा, ALU, arithmetic logic unit. अगर स्टोर करने के रिलेटेड CPU में कोई क्वेश्चन आया तो कौन करेगा, मेमोरी यूनिट। और थर्ड जो है वो है हमारा कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल क्या, कंट्रोल काम ही है ना, नाम में बहुत कुछ छुपा है। कंट्रोल यूनिट चीजों को कंट्रोल करेगा ना, वन मैन आर्मी। ये क्या करेगा देखो, this unit is the backbone of computers. ये नहीं रहना तो खत्म सब। अपन देखते हैं बहुत बार अपना कंप्यूटर हैंग हो जाता है, फोन के साथ भी ऐसा होता है, फिर फोन में भी थोड़ा बहुत CPU का काम होता है, चिप वगैरह लगा रहता है। क्यों होता है? ये कंट्रोल यूनिट पागल हो जाता है। जब ये बिगड़ता है ना तो अपने कंप्यूटर को, अपने फोन को कुछ मालूम ही नहीं है कि भाई क्या करने का, समझा? तो control unit is the backbone of computer, it is responsible for coordinating task between all components of computer system. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी का काम है कि सबको देखना भाई सब बराबर काम कर रहे हैं क्या, एवरीथिंग इज फाइन, भाई ये बराबर कर रहा है, आर यू डूइंग फाइन, ये बराबर काम सब चल रहा है, इधर से इनपुट आया उधर आउटपुट गया, ऐसा। तो ये सब कुछ इंश्योर करने का काम किसका, कंट्रोल यूनिट का। The control unit collects data from input units and send it to processing unit depending on nature. ये क्या करता है देखो, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट काम है इसका। ये बिचौलिया है, मिडल मैन। ये आएगा, अच्छा इधर आके बोलेगा गाना बजाना है भैया, इनपुट आया है, ठीक है, इनपुट लिया, मेमोरी यूनिट के पास गया, वेटिंग में बिठाया memory unit, sit down. Memory unit फिर गया CPU के पास, CPU को दिया, CPU में कंट्रोल यूनिट के पास जाएगा, कंट्रोल यूनिट बोलेगा ओके तो यहाँ पर बात हो रही है गाने की, गाना कौन बजाएगा? तो गाना किसके बाहर से आएगा? स्पीकर। ओके, स्पीकर को बता दो भाई बजाना है, जाएगा वापस से वो चीज़ें जाएगी मेमोरी के पास, मेमोरी ढूंढेगा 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 ढूंढेगा, बोलेगा भाई आउटपुट यूनिट इतने सारे इसमें किसके पास जाने का? स्पीकर के पास, क्योंकि गाने की बात चल रही है। स्पीकर को बोलेगा बजा भाई, फिर स्पीकर जोर जोर से गाना बजाएगा। समझा पूरी चीज़ें क्या है? ये जो यहाँ जाएगा वहाँ जाएगा वो बोल रहा है वो क्या है? तो इलेक्ट्रिक सिग्नल्स, सिग्नल्स जाते हैं, सिग्नल्स ट्रैवल करते हैं। वापस एक बार बता देता हूँ सॉन्ग का कैसा होगा। गाना बजाना है, इनपुट आया, मेमोरी यूनिट के पास गया, CPU में मेमोरी यूनिट है, एएलयू है और कंट्रोल है, तो मेमोरी से जाएगा CPU में, CPU के अंदर कंट्रोल यूनिट, कंट्रोल यूनिट देखेगा अच्छा क्या काम है, गाना, ओके आउटपुट कौन देगा, तो गाने के लिए आउटपुट तो स्पीकर देता है, ठीक है, तो जाएगा और स्पीकर को बोल देगा भाई आउटपुट, स्पीकर चालू, समझा। The control unit collects data from input units and send it to processing units depending on the nature. Finally, it further transmits the processed data to output units to facilitate user. जो अभी एक एग्जांपल दिया गाने वाला वही है, same to same, same same no different, समझा क्या? थोड़ा बीच बीच में ऐसे लेम जोक्स मार रहा हूँ बिकॉज देखो वेकेशन पीरियड है, मैं भी समझता हूँ। अभी एक्चुअली तुमको पढ़ना नहीं चाहिए था, सीईटी वगैरह आ गई है तो अभी अपने को देना है, ये अपना फ़र्ज़ है, क्योंकि we want the best college, so we need to give this exam. ठीक है, नेक्स्ट जाते हैं Input device और Output device क्या है उसको समझना बहुत इजी है, आपको इतना तो पता ही है। जिस चीज़ से हम इनपुट देते हैं, जिस चीज़ को हम ऑर्डर देते हैं, वो सारी चीज़ें इनपुट। जो हमको आउटपुट ला कर देता है उसको क्या बोलेंगे? आउटपुट। यहाँ पर देख सकते हैं, an input device is a piece of equipment used to provide data and control signals to an information processing system. An output device is any piece of computer hardware that converts information or data into human perceptible form or historically into physical machines readable form for use with other non-computerized equipment. नहीं समझा सर, ये सब कचरपट्टी इल्ले मैं समझाता हूँ। यहाँ पे इमेज देखो, इमेज से तुम बहुत जल्दी समझ जाते हो सब चीज़। तो इमेज पे देखो, यहाँ पर दिया है keyboard, optical pen, joystick, scanner, barcode reader. DMart गए सब, डीमार्ट तो गए हो एक बार तो। डीमार्ट जाते हैं, बिलिंग काउंटर पे खड़े रहते, क्या होता है?
या तो बारकोड स्कैनर होता है या तो ऐसा गोल गोल घूमता हुआ एक डिस्क रहता है, उस पर खाली प्रोडक्ट रखते हैं, टीट करके आवाज आता है, सीधा एंट्री हो जाता है। दूसरा आता है टीट टीट, बराबर। या बारकोड लेते उस पर स्कैन करते तो भी आवाज आता है टीट टीट, बराबर। क्या वो उस पर जाएगा और स्कैन ऑटोमेटिक होगा या बारकोड से स्कैन होगा। तो यहाँ पर दोनों ही मशीन्स क्या कर रही है, तो बारकोड को स्कैन कर रही है। स्कैन कर रही मतलब क्या ले रही है, इनपुट ले रही है ना, उस बारकोड को कैप्चर कर रही है, समझा। तो जो भी चीज अपने से कोई कैप्चर कर रहा है, कुछ कमांड ले रहा है, कुछ काम सुन रहा है, वो सारे ही Input device हो गए। जैसे माउस, माउस को अपन जिधर लेके जाते हैं वहां पे कर्सर जाता है, क्लिक किए तो ओपन होता है। काम दे रहे हैं ना भाई, मेरे को कोई फाइल ओपन करना है तो मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ तो माउस के थ्रू कर रहा हूँ ना, तो माउस क्या हो गया, Input device. कीबोर्ड पे कुछ टाइप कर रहा हूँ, मैं एक ईमेल लिख रहा हूँ, ईमेल टाइप कर रहा हूँ, मेरे को मॉनिटर पे दिख रहा है मैं जो लिख रहा हूँ वो आ रहा है। कैसे आ रहा है, कीबोर्ड पे लिख रहा हूँ तब आ रहा है ना। तो कीबोर्ड मेरे लिए क्या है, एक Input device. कीबोर्ड को मैं बता रहा हूँ भाई ए दब, बी दब, सी दब, जो भी मैं दबाऊंगा वो दबेगा और वही सामने दिखेगा, समझा क्या है। तो Input device वो है जिससे मैं काम करवा रहा हूँ, Output device वो है जो मेरे को आउटपुट दे देगा। एग्जाम्पल मेल वाला ही लेते, मैं एक मेल टाइप कर रहा हूँ, ठीक है, कीबोर्ड से कीबोर्ड से टाइप कर रहा हूँ, लेकिन मेरे को दिखे ही नहीं अगर कि मैं क्या टाइप कर रहा हूँ, तो कोई मतलब है क्या, मेरे को क्या मालूम पड़ेगा, गलती से कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो गया तो। जब तक मेरे को मॉनिटर पे दिखेगा ही नहीं तो मेरे को कैसे मालूम पड़ेगा कि मैंने सही लिखा गलत लिखा, बरोबर ना। इसीलिए मुझे चाहिए एक मॉनिटर, मॉनिटर पे दिखना चाहिए, समझा, मॉनिटर पे दिखना चाहिए कि मैं क्या टाइप कर रहा था, कि गलती हो तो बैक आके मैं चीज़ें ठीक कर सकूँ। तो मॉनिटर मेरे को दिखा रहा है, क्या दे रहा है, आउटपुट दे रहा है कि भाई देखो तुमने ये टाइप किया था, ये देख लो। तो जो अपने को दिखा रहा है, जो अपने को आउटपुट दे रहा है, वो डिवाइस को क्या बोलेंगे, Output device. गाना सुन रहे हैं, एयरपॉड्स लगाया, प्ले किया, गाना बजा, तो गाना किसके थ्रू बज रहा है, एयरपॉड्स के थ्रू। मेरा इंटेंशन क्या था, गाना सुनना, बजा ना, कहाँ से बजा, एयरपॉड्स से। एयरपॉड्स मेरे लिए क्या हो गए, Output device. प्रिंट करना है मेरे को कोई डॉक्यूमेंट, मैंने बटन दबाया, मेरे हाथ में प्रिंट आउट आ गया। ये जो प्रिंट आउट आया किसके थ्रू आया, प्रिंटर के थ्रू आया। प्रिंटर क्या हो गया मेरा, Output device हो गया, समझा। Output devices क्या होते हैं, Input device क्या होते हैं, इमेजेस देखो, मेरा वीडियो को थोड़ा पीछे जाके वापस सुनो, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा input device and output device. अपन ने बचपन में बहुत बार किया है सब चीज़ें, कई बार पढ़ा है आपने, कोई नया चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी डाउट आ रहा है, कमेंट सेक्शन आप सभी के लिए खुला है। इंस्टाग्राम मेरा सबके लिए खुला है, at the rate shubham shah one two three four, नीचे लिंक दी रहेगी, जाने का, मैसेज करने का, कुछ भी डाउट हो पहले तो कमेंट सेक्शन ही प्रेफर करो। कमेंट सेक्शन में अगर हो रहा है, रिप्लाई नहीं आ रहा है, कुछ भी हो रहा है, या आपको लग रहा है कि मेरे को सबके सामने नहीं पूछना है, इंस्टा डीएम, ओके।
Next, computer memory. Computer memory क्या है? तो computer मेमोरी है RAM ROM. क्या? RAM ROM. RAM ROM क्या है? प्राइमरी। समझा क्या? तो computer memory is divided in two parts. पहला आता है प्राइमरी, दूसरा है सेकेंडरी। क्या? Primary, secondary. Primary RAM और रोम, और सेकेंडरी अपने को नहीं पता। अभी एग्जाम्पल दूंगा, ऐसा कैसा अपने को नहीं पता, अपने को सब पता। तो यहाँ पे चीज़ों समझो अच्छे से, बहुत बढ़िया तरीके से। फ़ोन खरीदा, ठीक है, समझो ये रहा फ़ोन, ठीक है, ये फ़ोन अपन ने खरीदा। अब इस फ़ोन के अंदर अपने को क्या दिया है? तो फ़ोन के अंदर समझो अपने को आता है RAM, छः जी बी RAM, अपने को आती है एक इंटरनल स्टोरेज एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। तो ये पहले से अपने को फ़ोन वाला देता है ना, पहले से अपन को पहला फ़ोन वाला बोलता है भाई देखिए चार मॉडल अवेलेबल है, चार जी बी RAM, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, छः जी बी RAM, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, आठ जी बी RAM, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज, तेरे को क्या लेना है तो लेके जा। तो ये मैन्युफैक्चरर अपने को प्रोवाइड करता है, पहले से फ़ोन में रहता है, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं? Primary memory. प्राइमरी सबसे पहला यही स्टोरेज है, तुमको यूज़ करना है तो कर। अब मेरे को ऐसा है नहीं भाई, एक सौ अट्ठाईस जी बी का बजट तो है, मैं भिखारी आदमी हूँ एकदम, तो मेरे को एक सौ अट्ठाईस जी बी का ही स्टोरेज है, इसके ऊपर का मेरे पास स्टोरेज नहीं है, मैं इससे ऊपर का पैसा अफोर्ड नहीं कर सकता। लेना तो है मेरे को वन टी बी वाला फ़ोन, लेकिन पैसे एक सौ अट्ठाईस के ही है। तो मैं क्या करता हूँ, स्मार्टली थोड़ा खेलता हूँ, मैं मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर देता हूँ वन टी बी का या फिर दो सौ छप्पन जी बी का, वो मेरे को सस्ता पड़ता है ना फ़ोन के मुकाबले, समझा। तो वो मैं क्या कर रहा हूँ, अलग से खरीद रहा हूँ, अलग से ऐड कर रहा हूँ। मैन्युफैक्चरर ने नहीं दिया, मेमोरी कार्ड मैंने खरीदा, मैंने डाला, मैंने एक्सटेंड किया, तो वो कौन सी मेमोरी हो गई? सेकेंडरी मेमोरी। समझा? प्राइमरी और सेकेंडरी जो पहले से आ रहा है RAM ROM, उसको क्या बोलेंगे? Primary memory. जो मैं अलग से लगा रहा हूँ उसको क्या बोलेंगे? Secondary memory. एक का एग्जाम्पल लेते हैं computer का। computer अपन बनाते हैं, लैपटॉप लेते हैं, लैपटॉप में आता है अपने को RAM, लैपटॉप में भी रैम्स आते हैं, फोर जी बी RAM है और, अ, समझो वन टी बी स्टोरेज है। अब मेरे को अलग से एस एस डी लगाना है, computer वाले ने या लैपटॉप वाले ने मुझे नहीं दिया है। प्राइमरीली मेरे पास कितना था, चार G B RAM, one T B storage, मैंने अलग से एस एस डी लगाया, तो अब वो मेरे लिए क्या बन गया? Secondary memory. समझा? प्राइमरी सेकेंडरी, RAM ROM और अच्छे से समझते हैं कि RAM क्या है, रोम क्या है। RAM है रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या? Random access memory stands for, ठीक है, यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ गया है, टाइपो है, इग्नोर करो। RAM क्या है? Random access memory.
Random access memory. अब RAM जो है, RAM की दिक्कत है समझो, पहले रोम समझते, इसका ऑपोजिट पूरा कर दिया ना तो अपना बन जाएगा ROM. Stands for read only memory. RAM क्या है? Stands for random access memory. Full form पूछ सकते हैं एमसीक्यू में, RAM स्टैंड्स फॉर, तो क्या बहुत सारा ऑप्शन दिया रहेगा, अपने को क्या लेना है? RAM है यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम पूछा तो रीड ओनली मेमोरी, क्या? Random access memory, read only memory, RAM ROM. Next, content is not lost when the power supply is switched off. अब रोम क्या है समझो और RAM क्या है समझो। फोन के अंदर अपने को छः जी बी RAM दिया है, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज दिया है, तो छः जी बी जो है वो तो RAM हो गया, एक सौ अट्ठाईस जी बी जो स्टोरेज है उसको रोम बोलते हैं। अब समझो तुम गेम खेलो बराबर, और बीच में तुमको आ गया फोन, दोस्त का फोन है, नहीं उठाया गाली देगा, फोन उठा लिया, फोन उठाया, बात कर रहे हैं, हेलो, हाँ बातचीत चली, पंद्रह बीस मिनट चला, ओके हाँ चलेगा, फ़ोन कट, वापस गेम शुरू। गेम बैकग्राउंड में पड़ा रहता है ना, बराबर। अब समझो जैसे ही तुमने गेम खेलना स्टार्ट किया, तुमने एक घंटा बात किया फ़ोन पे, अब फ़ोन का बैटरी ड्रेन हो गया, फ़ोन ज़ीरो परसेंट हो गया, तुमने गेम जस्ट स्टार्ट ही की वापस खेलनी और फ़ोन बंद हो गया। अब तुम चार्ज करते हो, फ़ोन वापस स्टार्ट करते हो, क्या वो गेम वहीं से स्टार्ट होगी या उसको वापस खेलना पड़ेगा? शुरू से खेलना पड़ेगा, वहीं से स्टार्ट नहीं होगी। अगर तुम समझो कोई पर्टिकुलर गेम तुम्हारा गोइंग है, वो वहीं से स्टार्ट नहीं होगा, तुमको वापस लॉबी में भेज देगा, वहाँ से वापस स्टार्ट करना पड़ेगा। यही चीज़ यहाँ पर है। RAM अगर आपका पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाता है तो स्टोर नहीं कर सकता, बल्कि रोम करेगा। कैसे देखो, अब फ़ोन तो बंद हो गया, तुमने फ़ोन स्टार्ट किया, वो जो ऐप इंस्टॉल किया था, वो जो गेम इंस्टॉल किया था, वो अनइंस्टॉल हो गया क्या? नहीं, स्टोर्ड है, समझा? तो RAM क्या है वो समझो, वापस एक बार बहुत अच्छे से समझा दो। देखो हाँ, RAM और रोम। RAM में क्या है समझो, अगर हम कोई गेम खेल रहे हैं, क्या खेल रहे हैं? गेम खेल रहे हैं, और ये गेम खेलते खेलते मेरे को आ गया फ़ोन, एक घंटा मैंने फ़ोन पे बात किया, लो हाँ भाई कैसा चल रहा है सब बरोबर, एक घंटे तक चलता गया चलता गया चलता गया, वापस गे आया, गेम खेलते खेलते फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, स्विच ऑफ हो गया तो जब मैं स्टार्ट करूँगा क्या गेम वहीं से शुरू होगी? नहीं होगी। लेकिन सेम सिनेरियो हो रहा है, फ़ोन बंद हो गया, अब मैं वापस फ़ोन स्टार्ट कर रहा हूँ, क्या मेरे को वो गेम इंस्टॉल्ड दिखेगा कि नहीं?
कि वो अनइंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल रहेगा ना, यानी कि तुम जो भी चीज़ रोम में करते हो वो सेव रहता है, जो भी RAM के थ्रू करते हो वो सेव नहीं होता है जब भी पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाता है। यानी इंटरनल स्टोरेज पे आप जो भी स्टोर कर रहे हो, जो भी प्रोसेसेस कर रहे हो, वो सब कुछ पावर सप्लाई ऑन हो या ऑफ हो सेव्ड रहता है, लेकिन RAM टेम्परेरीली स्टोर करता है। इसीलिए वहाँ पर जैसे ही पावर सप्लाई कट ऑफ हो गया वैसे ही आपका सारा डेटा उड़ जाएगा। अब रोम को अपन बोलते हैं नॉन वोलेटाइल। आप यहाँ पर देख सकते हो क्या दिया है, नॉन वोलेटाइल। क्यों नॉन वोलेटाइल? क्योंकि इसको असर नहीं पड़ता भाई, जब तक तुम खुद से ऐप डिलीट नहीं करोगे ना तब तक वो अनइंस्टॉल नहीं होने वाला। पावर सप्लाई हो ना हो कुछ नहीं, वैसे का वैसा ही रहेगा, जब तक खुद से तुम अनइंस्टॉल नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। तो नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। और RAM को अपन क्या बोलेंगे, वोलेटाइल मेमोरी। कौन सा मेमोरी? Volatile memory. क्यों सर वोलेटाइल मेमोरी? बिकॉज ये तो अपना नहीं है ना भाई, ये तो गैर आदमी, जैसे ही अपन बंद कर देते हैं फोन कुछ सेव करके ही नहीं रखता, समझा? तो इसीलिए ये क्या है, volatile memory. Non volatile, volatile समझा क्या? नहीं समझा रहेगा अगर कुछ, वीडियो को वापस देखने का, फिर भी कोई डाउट आ रहा है, कोई कंफ्यूजन है, कमेंट सेक्शन वहाँ भी नहीं हो रहा है, इंस्टाग्राम। ओके, फुल प्रोसीजर आपके सामने है, बस थोड़ा एफर्ट लो और चीज़ों को करो। मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन क्या है समझते हैं। Computer organization refers to the way in which various components of a computer system are arranged and connected. It involves the study of internal working and structure of computer system. This includes design, architecture, CPU, memory, input, output and how they interact with each other. तो मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन और कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन ये बता रहा है कि भाई क्या होता है, तो इसमें सब आता है। आपका कंप्यूटर का डिज़ाइन कैसा है, आर्किटेक्चर क्या है, CPU क्या है, मेमोरी क्या है, इनपुट क्या है, आउटपुट क्या है, और ये सबका कैसा बातचीत होता है, ये अपन ने देख लिया। फर्स्ट डायग्राम जो अपन ने देखा उसी में सीख लिया कि भाई कैसा हो रहा है। फर्स्ट ही डायग्राम में अपने को बताया क्या था फर्स्ट डायग्राम के हिसाब से, कि फर्स्ट डायग्राम अपने को बोलता है सारा इनपुट आ रहा है, CPU के पास जा रहा है और आउटपुट दे रहा है। इनपुट आ रहा है, CPU के पास जा रहा है, आउटपुट दे रहा है। फुल डायग्राम स्टार्ट में ही है वीडियो के, तो वहाँ पे अपन ने बहुत अच्छे से सीख लिया। वही चीज़ यहाँ पे सेम चीज़ लिखी है। Backup devices क्या है देखो, Backup devices वो devices है जहाँ पे मैं अपना बैकअप स्टोर करके रख सकता हूँ। इन केस मेरे कंप्यूटर में कुछ चीज़ें गलत हो जाए, मेरे फ़ोन में कोई वायरस आ जाए, कोई भी सीन हो जाए, तो मैं एक सेफ्टी साइड पे बैकअप क्रिएट करके रखता हूँ जिससे मेरा डेटा लॉस्ट ना हो। कोई भी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं चाहता हूँ कोई भी केस में वो गायब नहीं होना चाहिए, तो मैं उसको क्या करूँगा, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में स्टोर करके रखूँगा, Backup device में स्टोर करके रखूँगा। क्या है वो Backup devices? तो Backup devices देखो कौन से कौन से टाइप के होते हैं, सेकेंडरी स्टोरेज devices कौन से कौन से टाइप के होते हैं। ये है आपकी एसएसडी, शायद कलर नहीं दिख रहा है, ओके एक सेकेंड, एस एस डी, ठीक है, एस एस डी है। एस एस डी में अगर कंप्यूटर यूज़ करता हूँ या लैपटॉप यूज़ करता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ। ये ऑब्वियसली क्या है, पेन ड्राइव। पेन ड्राइव आप यूज़ कर सकते हो। पेन ड्राइव में आप अपने बैकअप ले सकते हो, इंपॉर्टेंट फोटोज़, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रख सकते हो, ताकि जब भी आपका कंप्यूटर से या लैपटॉप या कुछ भी ख़राब हो तब भी आपके पास एक Backup Device है। यहाँ पे वापस आपको एस एस डी का एक इमेज दिया गया है, रिपीटेशन है। ये आपकी हो गई हार्ड डिस्क, ये हो गया एस डी कार्ड यानी कि मेमोरी कार्ड, और ये हो गया डेटाबेस। आप डेटाबेस में भी डेटा को स्टोर करके रख सकते हो, यानी कि क्लाउड पे रख दिया आपने। अब क्लाउड वगैरह क्या होता है इतनी डिटेल्स में नहीं जाएंगे और कंफ्यूजन क्रिएट होगी। हो सकता है तो कोई और नेक्स्ट लेक्चर में मैं एक्सप्लेन कर दूंगा क्लाउड के बारे में। फिलहाल आपको ये समझना है कि backup devices are those devices where I can store a backup of my files which are most important to me. यानी कि जो भी चीज़ें मुझे इंपॉर्टेंट है वो मैं सब उसमें डाल दूंगा, ताकि in case of computer system failure और my phone failure और my device failure, मेरे पास एक बैकअप है। किसमें स्टोर होगा? सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में। कौन से devices है? एस एस डी है, पेन ड्राइव है, हार्ड डिस्क है, एस डी कार्ड है, डेटाबेस है, ये सारी चीज़ें। Next, system software, application software, बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, नाम ही समझो, सिस्टम और एप्लीकेशन। आपका फोन कौन सा है, एंड्रॉयड या आईओएस? नीचे कमेंट में बताने का। अगर एंड्रॉयड है तो किस ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन कर रहा है, बराबर, और आईओएस है तो किस पे? कमेंट कर लो फटाफट। ऑब्वियसली एप्पल फ़ोन है तो आईओएस, बाकी कोई भी फ़ोन है तो एंड्रॉयड पे रन कर रहा है। ये जो है वो भी तो एक सॉफ्टवेयर है ना, यानी कि आपका एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ही तो सॉफ्टवेयर है ना, बरोबर। तो ये सॉफ्टवेयर कौन से टाइप के सॉफ्टवेयर है? These are system softwares, समझा। अब बेस्ट चीज और एक एग्जांपल इसी System Software का लेते हैं। आपका कंप्यूटर, आपका लैपटॉप किस पे चल रहा है? विंडोज पे चल रहा है। विंडोज भी क्या है? तो System Software, समझा। यानी कि आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम को ही हम System Software बोल सकते हैं। लिनक्स हो गया, मैकओएस हो गया, विंडोज, एंड्रॉयड, आईओएस, ये सारी System Software है। तो sir application software, application software बेटा जो भी अपन इंस्टॉल कर रहे हैं वो Application Software है। जो भी फोन में हम इंस्टॉल कर रहे हैं वो सारी चीजें बच्चा क्या बोलते हैं उसको? Application Software, समझा। यानी कि समझो मेरा फोन जो है, मेरा फोन है एस ट्वेंटी फोर, एस ट्वेंटी फोर के अंदर क्या चलता है? एंड्रॉयड चलता है, ठीक है। तो System Software क्या हो गया? एंड्रॉयड। अब इसके अंदर मैंने इंस्टाग्राम इंस्टॉल किया, यूट्यूब इंस्टॉल किया, फेसबुक इंस्टॉल किया, ये सब क्या है? यही सब तो है मेरा Application Software. समझा क्या? आगे देखते हैं सिस्टम और एप्लीकेशन को थोड़ा किताबी भाषा में क्या है क्या नहीं। System software is a set of instruction required for a computer to work. यही नहीं रहेगा तो computer नहीं चलेगा, कैसा देखोगे? कुछ तो एक यूजर इंटरफेस होना चाहिए, कुछ तो होना चाहिए जिसके थ्रू हम टच करके या स्क्रॉल करके कहीं पे कोई ऑप्शन क्लिक कर सके। तो ये जान है भाई computer की, ये नहीं रहेगा तो computer या लैपटॉप या मोबाइल फोन कुछ काम का नहीं। For example, Linux operating system is a program that allows different application in various components of hardware such as monitor, printer, mouse, keyboard, etc. to communicate with each other. तो ये ही आपको मदद करता है कम्युनिकेशन करने में। ये सबसे बड़ी चीज़ है computer, लैपटॉप, मोबाइल में। ये नहीं रहेगा तो उनका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है। यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया है लिनक्स का, लोगो दिया है विंडोज का, यही दो एग्जांपल आप भी याद रखना बिकॉज इसी के थ्रू कुछ आ सकता है। और भी आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या हो सकता है। तो मैक ओएस, मैक ओएस आ सकता है, हमने आईओएस डिस्कस कर लिया है, एंड्रॉयड डिस्कस कर दिया है, लिनक्स हो गया, एक आता है यूनिक्स, विंडोज हो गया, फिर एक आता है डॉस। बस इनको याद रखना है क्या, Linux, Unix, Windows, iOS, Android, Mac OS, Unix, DOS और फिर ब्लैकबेरी ओएस, ऐसे बहुत सारे हैं। ये सब क्या हो गए? System software. Application software क्या है? Application software is a program or group of programs designed for end user. Application software includes program like database program, word processor, web browser, presentation software, spreadsheet, etc. PowerPoint use करते हो, application software. MS Word application software, MS Excel application software. Logo दिया है, पॉपुलर है, कौन सा है? WhatsApp application software, Instagram application software. I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई, Application Software क्या है, System Software क्या है। बेसिक्स ऑफ इंटरनेट देख लेते हैं। बेसिक्स ऑफ इंटरनेट क्या है? तो internet is a global network of billions of computers and other electronic devices. Internet का पूरा चीज समझो। इंटरनेट मतलब क्या? एक वे है जिससे मैं कम्युनिकेट कर सकता हूं एक computer से दूसरे computer के साथ। एक computer यूएस में पड़ा है, एक computer इंडिया में है, मैं इंडिया वाला computer यूज कर रहा हूँ, मेरा दोस्त यूएस वाला computer यूज कर रहा है, हम दोनों को एक दूसरे के साथ बात करना है। How can we do that? How can we communicate? Through internet. तो इंटरनेट क्या कर रहा है? आपको कनेक्ट कर रहा है। Millions of computer, billions of computer, billions of devices एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है वाया इंटरनेट। समझा बेसिक्स ऑफ इंटरनेट क्या है? तो इंटरनेट क्या है वो समझना है, क्या कर रहा है वो समझना है।
बाकी बहुत सारे चीज़ें हम आगे देखेंगे, डिस्कस करेंगे, एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे, एमसीक्यूज आपको मैं प्रैक्टिस करने भी दूंगा और उससे आपको एक टॉपिक में क्लैरिटी आएगा। मोस्टली हमने आईटी वाला पूरा पोर्शन 15 मार्क का कवर किया है इस वीडियो में। बहुत कुछ और जानेंगे एमसीक्यूज के ज़रिए, लेकिन ओवरऑल थियरी जो थी यहाँ पे कवर हो चुकी है। इतना भी अगर आप करते हो मोर देन इनफ है। तब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो सब सीईटी वाले दोस्तों के साथ। अपने को इस बार बेस्ट कॉलेज लेकर ही रहना है इस एग्ज़ाम में। जल्दी से जाओ, शेयर करो दोस्तों के साथ, कमेंट करो अपने प्रिपरेशंस के बारे में, कैसी चल रही है, पसंद आ रहे हैं वीडियोस आपको, क्या है क्या नहीं, सारे फीडबैक, सारे डाउट्स वाया कमेंट्स, वाया इंस्टाग्राम। और कुछ भी क्वेरी है बिंदास पूछो, don't worry, I am here to help you. बहुत सारे और क्रिएटर्स भी जल्द जुड़ने वाले हैं, अलग-अलग अपने अपने चैनल्स पे इसके ऊपर वीडियोस आने ही वाले हैं। आपके पास सफिशिएंट टाइम है, हमने जल्दी स्टार्ट किया है, कुछ लोग पीछे से आएंगे, कोई बात नहीं, अपने को सबसे सीखना है और बेस्ट देना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, stay safe और प्रिपरेशन करो एकदम फुल जोश से।